है नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका एक नए और एक्साइटिंग वीडियो में दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप कैसे आपके रियल्मी एक्स्टू या फिर किसी भी रियल्मी यूई सपोर्टेट फोन में बोस साइट स्वाइप जेस्टर अनेबल कर सकते हैं तो काफी सिंपल सी सेटिंग्स है और आप काफी अच्छे जेस्टर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे तो इस इन सेटिंग्स को क करने के लिए मैं आपको काफी सिंपल स्टेप्स में बताने वाला हूँ और साथ में दोस्तों मैं आपको अगर आप वर्चुल नेविगेशन कीज इस्तेमाल करते हैं जैसे कि यह आप देख सकते हैं तो इसके लिए एक माई आपको हिड़न सेटिंग्स बताऊंगा जिससे कि आप इस तरीके से हाइड कर पाएंगे आप अपने देख सकते हैं आप फुल स्क्रीन का experience ले सकते हैं और साथ में आप जब आपको जरूरत होगी तो आप इन्हें दुबारा से ले के भी आ सकते हैं तो इस फीचर को भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला है convenience tools का तो आपको इस पर click करना होता है click करने के बाद आपको यहाप पर navigation buttons का option देखने के लिए मिल रहा है इस पर आपको click करना होगा click करने के बाद then आपको यहाप option देखने के लिए मिल जाता है swipe up gestures from both side तो आपको इस पर enable करना होता है demo देखने के लिए मिल जाता है देख आपको बताई देता हूं और यहां पर options भी कुछ आपको देखने के लिए मिल जाते हैं pull down to enter one-handed mode इसे आप enable कर सकते हैं अगर आप one-handed mode में भी आना चाते हैं hide gestures guide bar यहां पर आपको guide bar देखने के लिए मिल जाती है इसे अगर आप hide करना चाते हैं तो hide भी कर सकते हैं वैसे यह ऐसे ही ठीक है है मैं तो hide नहीं करना चाता हूं vibrate on back navigation key vibrate कर सकते हैं जब आप back होंगे navigation key इस से then guys अगले option की बात करते हैं तो आपको यहां पर switch to previous app का option देखने के लिए मिल जाता है swipe invert from the left or right edge and hold to switch to the previous app तो आप previous app में जा सकते हैं जब आप यहां पर sidebar बाली buttons को use करेंगे जैसे कि मैं आपको दिखा भी दिखता हूं यह आपको थोड़ा touch and hold करके रखना होगा आप देख सकते हैं आपर previous बाला button menu आपको देखने के लिए मिल जाता है then हम next option को देखते हैं miss touch prevention for swipe gestures from both sides यह है आपका swipe twice and navigate when using apps in full screen landscape mode जब आप landscape mode में full screen को use करेंगे तो यह आपके miss touch prevention यानि miss touch की problem को solve कर देगा तो इसे भी आप जरूर से enable करके रखना है guys अब मैं आपको simply बताता हूं swipe up gestures को आपको कैसे use करना है तो आप जब यहाँ पर press करेंगे तो आप देख सकते हैं इसे long press करके रखेंगे आप तो यहाँ पर recent task के अंदर चले जाएंगे जो भी task आपका run हो रहा होगा RAM में उसमें आपको directly यह पहुचा देगा then आप इसे एक बार press करेंगे तो यह back हो जाता है then यह side भी आपकी इसी तरीके से काम करेगी और जैसे कि मैं आपको दिखा भी दे रहा हूँ एक app मैं open करता हूँ YouTube अब guys मैं आपको दिखा देता हूँ जैसे मैंने यह वाली side को use करना है तो आप यहां से इसे भी लेके आ सकते हैं यही same feature यहां पर आपको देखने के लिए मिलेगा जब आप long press करके रखेंगे तो आप previous app के अंदर चले जाएंगे then आप इसे short press करके रखेंगे तो आप इसे back हो जाएंगे देख सकते हैं आप यह वाला button जो है आपको back के लिए होगा आप यहां से back कर सकते हैं then आपका यह वाला जो gesture होगा वह आपका होगा recent task के लिए जब आपको यहां पर long press करके रखेंगे तो यह directly आपको recent task के अंदर पहुचा देगा देख सकते हैं आप और यह आपका main menu के लिए और यह दोस्तों आपका back के लिए आप यह वाले जो gesture से आपके यह होते हैं back जाने के लिए या फिर direct recent app में आने के लिए तो काफी अच्छे gestures यह आपको देखने के लिए मिल जाते हैं यहां पर काफी convenient है आप इन्हें यूज भी कर सकते हैं देखिए काफी अच्छी तरीके से आप इन्हें यूज कर सकते हैं काफी अच्छे फीचर्स हैं यह गाइस अगर आपको virtual keys पसंद आते हैं आपको swipe up gestures पसंद नहीं आते तो उसके लिए भी मैं आपको एक setting बताने वाला हूँ जिससे सब्सक्राइब कर सकते हैं यहाँ पर इसे डिशेबल कर यह जाएगा तो इस button का use क्या है अब मैं आपको बताता हूँ आपको main menu में जाना है इस button को जब आप press कर देंगे तो आपका ये देख सकते हैं आप ये सब कुछ hide हो चुका है navigation buttons आपको दिखाई नहीं देने वाले then आप जब आप इसे लाएंगे और इस पर press कर देंगे तो आपके दुबारा से navigation buttons आ जाएंगे तो ये button आपका काम करता है hide या फिर आपके see करने के लिए या फिर आप see कर सकते हैं इससे और hide भी कर सकते हैं तो ये काफी अच्छा option आपको देखने के लिए मिल जाता है virtual keys में तो दोस्तों कैसी लगी आपको वीडियो बताना मुझे comment section के अंदर swipe of gestures आपको काफी पसंद आए होंगे both sides से swipe होते हैं और साथ में मैंने virtual keys के लिए भी आपको एक hidden setting बता दी अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो एक like करना चैनल को subscribe करना और informative वो वीडियो तो share जरूब कर देना ताकि और और भी लोगों को ऐसी information मिल पाए अचलिए दोस्तों मिलते हैं आप से अगले ऐसी एक latest वीडियो में तब तक के लिए जैजवान जैकिसान बारत मांदा कीजाए वंदे मात्रम